हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। मेरे दो फेवरेट आईफोन्स है कि iPhone 12 और दूसरा है iPhone 12 Mini. इन दोनों के ऊपर और डिस्काउंट्स आए हैं, फिर से डिस्काउंट्स आए हैं ऑनलाइन डील्स के ऊपर, ऑफलाइन डील्स के ऊपर। तो सारी चीज़ें आपको मैं यहाँ पे डिटेल में बताने वाला हूँ। और ये दोनों डिवाइसेस अगर आप लेने का सोच रहे हो, पहली बात तो लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए वो बताऊंगा आपको, ऑफर्स बताऊंगा। लेने का सोच रहे हो तो क्या एसेंशियल एक्सेसरीज है इनके साथ जो आपको लेने चाहिए और इनमें से कौन सा आपको लेना चाहिए या फिर इन दोनों को छोड़ के 13 पे जाना चाहिए, इस सब के बारे में थोड़ी थोड़ी बातचीत हम आज करने की कोशिश करेंगे क्विकली। तो सबसे पहली डील जो है दोस्तों वो है फोर्टी ट्रिपल नाइन में iPhone 12 Mini. ये मिल रहा है फ्लिपकार्ट के ऊपर। फ्लिपकार्ट पे जो है ये ऑफर चल रहा है जहां पे ये डिवाइस आप पा सकते हैं फोर्टी ट्रिपल नाइन में अगर आप प्रीपेड इसको खरीदते हैं तो। अगर नहीं खरीदते तो हज़ार रुपये और लगेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से जो है फोर्टी ट्रिपल नाइन या फोर्टी वन थाउजेंड या फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास जो ये मिल रहा है, it is a very good deal for iPhone 12 mini. iPhone 12 mini पहले इतना सक्सेसफुल नहीं हुआ, मैं तो बोलूंगा फ्लॉप ही हुआ, जैसे अभी का iPhone 13 Mini हो रहा है। लेकिन प्राइस ड्रॉप होने के बाद, मेड इन इंडिया होने के बाद लोगों को समझ में आया कि that this phone is very value for money, क्योंकि प्राइस ड्रॉप हुआ और ये जो है काफी अच्छा Phone है, एक फाइव जी हैंडसेट है और इसके कैमरास भी बहुत अच्छे हैं। तो आपको ये डील क्या जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, मेरे हिसाब से आपके लिए डील जो है काफी अच्छी रहेगी। लेकिन March Event के बारे में आगे आपको बताता हूँ कि इसमें जो iPhone SE 3 आने वाला है वो क्या इससे बेटर होगा या नहीं होगा। अगली डील जो है दोस्तों वो है iPhone 12 पे, और जो iPhone 12 है वो 12 Mini से एक बेटर डिवाइस है क्योंकि बड़े डिस्प्ले के साथ आता है जो ज्यादा यूजेबल रहता है, इसमें बैटरी लाइफ भी बड़ी है। इसके अलावा 12 और 12 Mini के अंदर कोई फर्क नहीं होता है। iPhone 12 का जो प्राइस है अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे सेम प्राइस है फिफ्टी थ्री ट्रिपल नाइन का, यानी फिफ्टी फोर थाउजेंड का है। और दोनों के ऊपर ही अगर आप प्रीपेड ट्रांजैक्शन करते हो, अमेजॉन पे भी H D F C card से करते हो तो आपको हज़ार रुपये ऑफ मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट से यूपीआई ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको हज़ार रुपये तक ऑफ मिलता है। अब यहाँ पे आपको किस प्लेटफॉर्म से इसको लेना चाहिए, अगर आप लेना चाह रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अमेजॉन से आप लीजिए फ्लिपकार्ट की जगह, क्योंकि मुझे पर्सनली जो है अमेजॉन ज़्यादा बेटर लगता है फ्लिपकार्ट के मुकाबले। लेकिन जो चीज़ फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है वो आपको वहीं से लेनी पड़ेगी। इन दोनों के ऊपर ऑफलाइन जो शॉप्स है, ऑफलाइन एप्पल के स्टोर्स है, जैसे आईसेंस है या यूनिकॉर्न है, जिस किसी के साथ आप कंफर्टेबल है वहां पे भी ऑफर चल रहा है। जहां 65,000 के iPhone 12 पे छह हज़ार रुपये का इनका स्टोर का डिस्काउंट हो जाता है, तो ये 59,000 का हो जाता है। उसके बाद पाँच हज़ार रुपये का आपका कार्ड का कैशबैक आ जाता है, तो ये 54,000 का हो जाता है। और आपके पुराने Phone की जो भी एक्सचेंज वैल्यू होगी, सपोज दस हज़ार होगी, पंद्रह हज़ार होगी, तो उसके ऊपर ये एडिशनल पाँच हज़ार रुपये कम करवा देंगे आपको। तो ये इस तरीके से 45,000 के आसपास हो जाता है। लेकिन इनके टर्म्स एंड कंडीशंस भी होते हैं, तो उसका ध्यान रखना। हो सकता है आपके पुराने Phone की जो वैल्यू ये लोग देंगे वो आपको पसंद ना आए, तो इस सब बात का आपको जो है ध्यान रखना पड़ेगा। पाँच हज़ार रुपये का कम से कम वैल्यू का आपका पुराना Phone होना चाहिए, मतलब नए का नहीं, इनके पास जो एक्सचेंज का रेट है उसकी वैल्यू मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये सब जो है थोड़ा सा हैसल आपके लिए हो सकता है स्टोर विजिट करना। आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं, लेकिन आपको उनके स्टोर्स को विजिट करना पड़ेगा। लेकिन ये जो डिस्काउंट्स मैंने आपको बताया ऑफलाइन स्टोर्स के, ये कंसिडरिंग के इसका जो प्राइस है 65,000 का, उसके ऊपर ये लोग डिस्काउंट देते हैं, तो घुमा फिरा के वहीं आ जाता है जितने में आपको ऑनलाइन मिलता है। तो मैं तो प्रेफर यही करूंगा कि आप लोग हैसल फ्री घर बैठे ऑनलाइन ही खरीदे अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से। अब क्या ये डील्स अच्छी है इन दोनों डिवाइसेस के लिए? मेरे हिसाब से तो काफी अच्छी डील्स है और काफी अच्छे प्राइसिंग है, जैसे हमको बिग बिलियन डेज सेल में देखने मिलते हैं, और इसी के आसपास जो है इनके प्राइसिंग फ्लक्चुएट भी होते हैं।
उतना कम तो नहीं है, लेकिन इन दोनों डिवाइसेस के लिए ये काफ़ी अच्छी डील है, क्योंकि आईकू वगैरह जैसी कंपनी जो है आजकल पचास, साठ, पैंसठ हज़ार, सिक्सटी फाइव थाउजेंड तक के डिवाइसेस निकालते हैं, तो उससे तो यही बेटर है, ज़्यादा साल चलने वाले, ज़्यादा साल टिकने वाले और बेटर कैमरास के साथ आने वाले और एक बेटर ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आने वाले आईफोन्स। अब क्या आपको iPhone 12 या iPhone 13 के बीच में कंफ्यूजन है तो उसके लिए भी बता देता हूं मैं आपको कि इन दोनों का एक डेडिकेटेड कंपैरिजन 2022 के मुताबिक मैंने करके रखा है और इसमें आप देख सकते हैं कि कौन सा आपको लेना चाहिए। अगर शॉर्ट में आपको बता दूं तो iPhone 12 अगर आप ले रहे हो तो बेस्ट स्टोरेज वेरिएंट के लिए जाना, जो कि सिक्सटी फोर जी बी है, सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। और वन ट्वेंटी एट जी बी अगर इसका लेना चाह रहे हो तो फिर उससे थोड़ा पैसा डाल के iPhone 13 लेना, ये उससे बेटर डिवाइस है। इन दोनों के कंपैरिजन का वीडियो जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और iPhone 12 Mini या 13 मिनी के बीच में कंफ्यूज हो दोस्तों, तो यहाँ भी अभी जो है आपको 13 मिनी को कंप्लीटली अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि मेड इन इंडिया जब 13 मिनी आएगा तो उस पर ज़्यादा प्राइस ड्रॉप देखने मिलेगा आपको। 13 पे भी देखने मिलेगा, लेकिन 13 मिनी पे भी आपको देखने मिलेगा, क्योंकि फिलहाल जो स्टेटस चल रहा है मार्केट का उसके मुताबिक आपको अगर बताऊं तो 13 मिनी के सेल्स जो है बहुत ही ज़्यादा स्लो है। बहुत ही कम शौकीन लोग ऐसे हैं जो ज़्यादा पैसे देके 13 मिनी के लिए जाना चाहते हैं, ज़्यादातर लोग इसको अवॉइड ही कर रहे हैं। तो इन दोनों के बीच में कंफ्यूज हो तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर जाना है अभी के लिए तो 12 मिनी के लिए ही जाइए, बेटर डिवाइस रहेगा, ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी रहेगा। अब यहाँ पे एक और पॉइंट आ जाता है दोस्तों कि अभी मार्च 8 को जो है एप्पल का इवेंट होने वाला है मोस्ट प्रॉब्ली। अभी तक एप्पल ने ऑफिशियल डेट्स तो अनाउंस नहीं किया है और उसमें आने वाला है iPhone SE थर्ड जनरेशन। अभी iPhone SE थर्ड जनरेशन के अभी तक के जो लीक्स है वो यही हमको बताते हैं कि it will be same like iPhone SE 2, यानी कि पीछे से ऐसा और सामने से एक होम बटन वाला Phone जिसका डिस्प्ले भी होगा छोटा, लेकिन वो होगा फाइव जी हैंडसेट। तो क्या आपको iPhone SE 3 के लिए रुकना चाहिए? अगर मैं आपकी जगह होता तो शायद रुकता, क्योंकि ज़्यादा दिन बचे नहीं है और ये ऑफर जो है ऐसा नहीं है कि ये साल का आखिरी ऑफर है फिर से ये डिस्काउंट्स नहीं आएंगे, फिर भी ये डिस्काउंट्स आएंगे आगे जाके। तो मैं आपकी जगह होता तो रुकता ज़रूर और इवेंट में क्या आने वाला है वो देखकर डिसीजन लेता, क्योंकि हो सकता है एप्पल ने सबको सरप्राइज किया है, लीकर्स को बेवकूफ़ बनाया है और हमने जितनी भी आपको न्यूज़ दी है वो गलत भी साबित हो सकती है। तो बेटर है कि आप मार्च के 8 तारीख का जो इवेंट है उसके लिए आप रुके, फिर उसके बाद डिसाइड करें कि आपको कौन सा Phone लेना है। लेकिन दोस्तों इतनी बात तो तय है कि iPhone SE 3 जो होगा it will not be better than iPhone 12 mini, क्योंकि ये प्रीमियम रेंज का Phone है थोड़ा, और ये जो SE सीरीज आती है ये बजट रेंज की सीरीज आती है। तो इस बात का ध्यान रखना, अगर सेम प्राइस में दोनों अवेलेबल होंगे और अगर वो आता है होम बटन के साथ तो मैं डेफिनेटली जो है iPhone 12 mini ही आपको सजेस्ट करूंगा, क्योंकि ये आपके लिए एक बेटर एक्सपीरियंस रहेगा। अब आपने अगर डिसाइड कर लिया दोस्तों कि इन दोनों में से कौन से डिवाइस के लिए आपको जाना है, 12 के लिए जाना है या 12 मिनी के लिए जाना है, तो इनके एसेंशियल एक्सेसरीज भी इनके साथ खरीद लेना। सबसे बड़ा, सबसे पहली जो एसेंशियल एक्सेसरी है वो एक 20 वॉट का एप्पल का चार्जर है। अगर आप पैसा स्पेंड कर सकते हो अठारह सौ उन्नीस सौ रुपये और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो उसके लिए जाइए, क्योंकि वो जो चार्जर है वो एप्पल का ऑफिशियल चार्जर है और वो बेस्ट तरीके से आपके Phone को फास्ट चार्ज करता है और इन डिवाइसेस के साथ Phone के बॉक्स में चार्जर नहीं आता है। और अगर आपको थोड़े पैसे बचाने हैं, छह सौ रुपए के अंदर का चार्जर लेना है, तो मैंने ये Portronics का एडेप्टर 20 का भी रिव्यू किया था चैनल पे, और वो चार्जर एप्पल का जो ऑफिशियल चार्जर है और ये चार्जर जो है दोनों 20 वॉट के हैं, तो दोनों का जो कंपैरिजन वीडियो है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उसको भी चेकआउट आप कर सकते हैं। 12 और 12 मिनी के बीच में आपको एक और चीज परेशान कर सकती है कि 12 मिनी की बैटरी लाइफ हमको काफी कम देखने मिलेगी 12 के मुकाबले, तो इसका आंसर है हाँ।
लेकिन प्राइस का जो डिफरेंस है दोस्तों वो है तकरीबन तेरह से चौदह हजार रुपए का। अब ये जो प्राइस डिफरेंस है इसमें आप ले सकते हो बेल्किन का एक मैगसेफ पावर बैंक। ये जो चीज है दोस्तों ये एप्पल का मैगसेफ पावर बैंक है या बैटरी पैक है, ये इस तरीके से चिपक जाता है आपके iPhone के और ये आपके iPhone को चार्ज करता है वायरलेसली। ये आपके iPhone को जीरो टू सेवेंटी परसेंट तक चार्ज कर सकता है और ये काफी कन्वीनियंट चीज होती है और ये iPhone 12 Mini को उतनी ही बैटरी लाइफ देता है जितनी एक iPhone 12 में होती है। लेकिन ये काफी महंगी चीज है और ग्यारह हजार रुपए का ये पावर बैंक ज्यादातर लोग लेना प्रेफर नहीं करते। इसलिए बीच में मैंने अपने चैनल के ऊपर ये बेल्किन का मैगसेफ पावर बैंक का रिव्यू किया था। ये ढाई हजार एम एच कैपेसिटी का पावर बैंक है, साढ़े तीन हजार रुपए का आता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा उस वीडियो का भी जहां पे मैंने दोनों पावर बैंक को कंपेयर किया था और इसका डायरेक्ट परचेज लिंक भी आपको मिल जाएगा। तो ये जो है आपके iPhone को जीरो टू सिक्सटी परसेंट चार्ज करेगा, लेकिन ये आपको उतनी ही बैटरी लाइफ दे देता है जितनी iPhone 12 में आती है या स्लाइटली उससे ज्यादा। तो आपके लिए ये जो है काफी एक बेटर पैकेज रहेगा कि 12 मिनी और इस बैटरी पैक के लिए आप जाएं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, iPhone जब भी आप लेते हैं तो इमीडिएटली आप एक Tempered Glass स्क्रीन प्रोटेक्टर लगाइए। मेरे इस iPhone के ऊपर जो 12 Mini है इस पे लगा हुआ है स्पीगन का अलाइन मास्टर, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, उसको आप आसानी से खुद ही लगा सकते हैं। उसमें एक प्लास्टिक का केस जैसा आता है, उसको अपने Phone पे आपको लगाना है और वो स्क्रीन प्रोटेक्टर इस पे रख देना है, खुद ब खुद चिपक जाता है। और इन आईफोन्स के लिए जो सस्ता टिकाऊ अच्छे केसेस है और महंगे से महंगे केसेस है उनका डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया हुआ है चैनल के ऊपर, तो उसको भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से आप चेकआउट कर सकते हो और कौन सा केस आपके iPhone के लिए बेस्ट है वो वहीं से आपको देखने मिल जाए। तो आपको कैसे लगे दोस्तों iPhone 12 Mini और 12 के ऊपर ये ऑफर्स? ये बहुत ही हॉट केक जैसे बिकने वाले डिवाइसेस है और इन पे जो अभी ऑफर्स आए हैं मेरे हिसाब से बहुत अच्छे हैं। अगर आपको लेना है तो सभी चीजें जो मैंने बताया उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.